नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से ADDA MCQ GK में। दोस्तों, राजस्थान high court LDC की practice set की सीरीज़ में आज हमारे एक और practice set ये है दोस्तों subject verb agreement का। और इससे पहले भी कुछ हमारे practice set है वो अपलोड हो चुके हैं, अगर वो आपने नहीं देखे हैं तो अभी दोस्तों आपको आई बटन दिख रहा होगा, इस आई बटन की प्लेलिस्ट में जाकर इन practice set को आप देख सकते हैं। हिंदी के सभी जो टॉपिक हैं हमारे सिलेबस के अनुसार उनके दोस्तों टॉपिक वाइज हम क्वेश्चन कर चुके हैं। इंग्लिश के भी दोस्तों टॉपिक वाइज क्वेश्चन कर चुके हैं। ग्रामर का बस आज subject verb agreement और इसके बाद दोस्तों एक डिग्री ऑफ एडजेक्टिव, एक डिग्री ऑफ एडजेक्टिव बचा है। इसके बाद हमारे वोकैब का सेक्शन आ जाएगा। तो जल्दी ही हम हमारे सिलेबस को क्वेश्चंस के माध्यम से सॉल्व कर लेंगे और इसके पश्चात दोस्तों मॉडल पेपर पढ़ने वाले हैं। तो शुरू करने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में स्थित बेल आइकन को दबाएं ताकि समय-समय पर क्लासेस अपलोड होने पर आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें। और दोस्तों ये क्लास देखने के पश्चात subject verb agreement में दोस्तों आपकी एक भी क्वेश्चन है वो गलत नहीं होगा। तो शुरू करते हैं आज के हमारे पहले प्रश्न के साथ। पहला प्रश्न आपके सामने, the captain as well as his soldiers dash ready to march. अब देखिए दोस्तों, जब भी, जब भी आपको सेंटेंस में क्या दिखे, as well as, as well as, together with, together with, in addition to, in addition to या इंक्लूडिंग, इंक्लूडिंग या एक्सक्लूडिंग, एक्सक्लूडिंग आदि दिखे तो ध्यान रखिएगा हमेशा सेंटेंस में दोस्तों वर्ब सिंगुलर आती है। वर्ब कैसी आती है? सिंगुलर। ध्यान रखिएगा जब भी आपको सेंटेंस में ये सब कुछ दिखे तो ध्यान रखिएगा सेंटेंस में हमेशा वर्ब आती है सिंगुलर। अब देखिएगा कुछ तो होती है सिंगुलर वर्ब, कुछ होती है दोस्तों प्लूरल वर्ब। जैसे इज क्या है दोस्तों? Singular verb. बात करें वाज की तो वाज कैसी है दोस्तों? Singular verb. बात करें दोस्तों एज की तो एज कैसी है दोस्तों? Singular verb. ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। प्लूरल वर्ब की बात करें तो आर यहाँ पर प्लूरल वर्ब है, वर यहाँ पर प्लूरल वर्ब है, हैव यहाँ पर है दोस्तों प्लूरल वर्ब। और एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि अगर वर्ब के पीछे दोस्तों हम एस या ई एस लगाएंगे तो वो सिंगुलर बन जाती है, और अगर नाउन है, नाउन के पीछे हम अगर एस या ई एस लगाते हैं तो वो प्लूरल बन जाती है। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा। अब जैसे मैंने आपको शुरू में बताया, इस पर्सन की ओर आते हैं कि एज वेल एज जब भी आपको सेंटेंस में दिखे तो आपको क्या करना है, सिंगुलर वर्ब लगानी है। अब देखिए आर क्या है दोस्तों, यहाँ पर आर क्या है, आर है यहाँ पर प्लूरल वर्ब, तो आर यहाँ पर नहीं आएगा। वर्ब भी यहाँ पर है दोस्तों प्लूरल वर्ब, तो वर्ब भी यहाँ पर नहीं आएगा। अब देखिए इज और हैज़, इज और हैज़ में से दोस्तों कौन सी आएगी यहाँ पर वर्ब। अब देखिए cap, captain as well as his soldier ready to march, वो रेडी है तो प्रेजेंट की बात कर रहा है, इसीलिए दोस्तों यहाँ पर प्रेजेंट की वर्ब आ जाएगी सिंगुलर इज, तो ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए सेकंड नंबर है चूज द करेक्ट सेंटेंस. अब देखिए ये जितने भी क्वेश्चन है दोस्तों पुराने एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं, तो ध्यान रखिएगा पुराने भर्ती परीक्षाओं में पूछे जा चुके क्वेश्चन आपके लिए जरूर महत्वपूर्ण साबित होंगे। तो दो नंबर है आपके सामने चूज द करेक्ट सेंटेंस. अब देखिए, अब देखोगे अगर आप दोस्तों इस क्वेश्चन में तो क्या दे रखा है, one of these candidates are sure to be selected. अब देखिए वन ऑफ these, अब जब भी दोस्तों आपको one of, every one, any one, something, anything, everything, somebody या फिर दोस्तों ईच, एवरी, नेदर, आइदर दिखे तो वर्ब कैसी आती है, सिंगुलर। अब देखिए यहाँ देखोगे तो प्लूरल वर्ब दे रखी है, ये नहीं होगा। वन ऑफ these candidates, देखिए यहाँ पर सिंगुलर दे रखी है, ठीक है ये हो सकता है। आगे देखोगे one of these candidates were, अब ये भी प्लूरल वर्ब दे रखी है तो ये भी नहीं होगा। यहाँ पर भी देखोगे तो यहाँ पर भी प्लूरल वर्ब दे रखी है तो ये भी नहीं होगा। तो बस एक ही ऑप्शन बचा हमारे ऑप्शन बी, तो ऑप्शन बी हमारे राइट आंसर हो जाएगा। ध्यान रखिएगा क्या बताया दोस्तों मैंने आपको कि जब भी आपको सेंटेंस में वन या फिर एवरी वन या फिर एनी वन या फिर दोस्तों दिखे समथिंग या दिखे दोस्तों एनीथिंग या दिखे दोस्तों एवरीथिंग या दिखे दोस्तों समबडी या दिखे एनीबडी या दिखे दोस्तों ईच या दिखे एवरी या दिखे नेदर या दिखे आइदर, तो हमेशा सेंटेंस में सिंगुलर वर्ब आती है। ये जब भी आपको दिखे तो ये थोड़े कीवर्ड है, इनको आप ध्यान में रखिएगा। तो आगे भी कुछ आपको कीवर्ड में बताता जाऊंगा कि किस प्रकार से आपको subject verb agreement के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। और ध्यान रखिए इन नियमों से आपके एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, इसकी ये गारंटी है। चलिए नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट है दोस्तों third number, on my friend, one of my friend, sorry क्या है, one of my friends dash going abroad. अब जैसे मैंने ऊपर आपको सेंटेंस में बताया दोस्तों, क्या दिखे आपको, वन ऑफ, समथिंग, एनीथिंग आदि दिखे तो हमेशा वर्ब कैसी आती है दोस्तों, सिंगुलर। तो यहाँ पर देखिए प्लूरल वर्ब दे रखी है। अब फ्रेंड्स आया, बीन तो इसके बाद आएगा ही नहीं, ना बीइंग आएगा, तो सिंगुलर वर्ब कौन सी इसमें, ऑप्शन ए इज, इज आ जाएगा, ऑप्शन ए राइट होगा।
नेक्स्ट देखिए फोर्थ नंबर है आपके सामने, every boy and girl dash be ready to appear for the examination. अब देखिए सेंटेंस में देखोगे दोस्तों, अगर आप सेंटेंस में अगर देखोगे तो क्या दिख रहा है, एवरी। तो मैंने आपको कौन सा क्वेश्चन हमने सेकंड नंबर पढ़ा था, तो लास्ट में आपको मैंने बताया था कि अगर देखिए आपको ईच, अगर देखिए दोस्तों एवरी, अगर दिखे नाइदर, अगर दिखे आइदर, तो हमें कैसी वर्ब लगानी है, सिंगुलर। अब देखिए यहाँ पर ये प्लूरल वर्ब है, ये नहीं होगी, सिंगुलर है ठीक है हो सकती है, बीइंग यहाँ पर नहीं आएगा, बीइंग यहाँ पर नहीं आ सकता, तो बस ऑप्शन बी वाज यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए फिफ्थ नंबर है, pick out of the correct sentence from those given below. अब देखिए अब हमको इनमें से कौन सा आ, सही है वो देखना है। अब आप देखोगे दोस्तों सेंटेंस में तो क्या दे रखा है, अ नंबर ऑफ। तो एक रूल और है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, जब भी आपको सेंटेंस में क्या दिखे अ नंबर ऑफ, देखिए अ नंबर ऑफ तो हमें प्लूरल वर्ब लगानी है, प्लूरल वर्ब लगानी है। अगर आपको दिखे दोस्तों द नंबर ऑफ, क्या दिखे द नंबर ऑफ, तो हमें कैसी वर्ब लगानी है, सिंगुलर वर्ब लगानी है। अ नंबर ऑफ दिखे तो प्लूरल वर्ब आएगी, द नंबर ऑफ दिखे तो सिंगुलर वर्ब आएगी। इस चीज़ को आप ध्यान में रखिए। तो देखिए यहाँ पर दे रखा है a number of, a number of का मतलब है कि यहाँ पर कैसी वर्ब आनी चाहिए, प्लूरल वर्ब आनी चाहिए। कैसी आनी चाहिए दोस्तों, प्लूरल वर्ब। अब आप इस सेंटेंस में देखोगे तो पहला दे रखा है a number of students is आया, यानी कि ये सिंगुलर वर्ब है, तो ये सिंगुलर वर्ब वाला हमारे आंसर नहीं होगा। नेक्स्ट देखोगे a number of students are being absent today, तो यहाँ पर देखिए बीइंग आ गया तो ये भी यहाँ पर नहीं होगा। यहाँ देखोगे a number of students are absent today, तो ये हमारे ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। A number of students been आ गया तो ये भी यहाँ पर गलत होगा, तो ऑप्शन सी हमारे यहाँ पर करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है दोस्तों the metals and minerals sector dash currently high highly volatile. अब देखोगे दोस्तों सेंटेंस में क्या दिख रहा है आपको। अब देखिए जब भी आपको सेंटेंस में दिखे ए या द, ए या द दिखे, उसके बाद क्या हो दोस्तों, नाउन हो, क्या हो, नाउन हो, उसके बाद हो एंड, उसके बाद हो एंड, और उसके बाद नाउन हो, तो हमेशा हमें सिंगुलर वर्ब लगानी है। ये स्ट्रक्चर है, ध्यान रखिएगा। क्या हो दोस्तों, ए या द, यानी कि ये क्या है दोस्तों, आर्टिकल, यानी कि शुरुआत में आर्टिकल हो, उसके बाद नाउन हो, नाउन हो, एंड कंजंक्शन जुड़ा हो, उसके बाद और नाउन हो, तो सिंगुलर वर्ब आएगी। ध्यान रखिए। ट्रिक क्या है, अगर एक आर्टिकल जुड़ा है तो एक मतलब सिंगुलर, तो सिंगुलर वर्ब आएगी। और आगे देखिएगा ए हो या फिर द हो, उसके बाद क्या हो, नाउन हो, उसके बाद एंड कंजंक्शन हो, उसके बाद और दोस्तों यहाँ पर आर्टिकल हो, और उसके बाद अगर नाउन हो, तो हमेशा प्लूरल वर्ब हमें लगानी है। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा। क्या हो, ए हो, द हो, नाउन हो, एंड कंजंक्शन हो, फिर वापस ए या द हो, फिर नाउन हो, और तो उसमें हमें क्या लगानी है, प्लूरल वर्ब, मतलब कि एक नहीं दो आर्टिकल अगर होंगे सेंटेंस में और एंड कंजंक्शन जुड़ा होगा तो हमें प्लूरल वर्ब, दो यानी ज़्यादा, मतलब प्लूरल वर्ब लगानी है, और अगर एक आर्टिकल हो तो सिंगुलर वर्ब लगानी है। अब अगर आप सेंटेंस में देखोगे तो यहाँ पर द लगा है, यहाँ पर मेटल्स आ गया, फिर और बाद उसके बाद एंड कंजंक्शन लगा है, फिर दोस्तों यहाँ पर मिनरल्स आ गया, मतलब कि यहाँ पर एक आर्टिकल लगा है, एक आर्टिकल लगा है, इसका मतलब हमें कैसी वर्ब लगानी है, सिंगुलर वर्ब। तो सिंगुलर वर्ब देखिए, आर क्या सिंगुलर वर्ब है, नहीं है तो काट दो। वर्ब क्या सिंगुलर वर्ब है, तो वर्ब, वर्ब भी यहाँ पर दोस्तों सिंगुलर वर्ब नहीं है। अब यहाँ पर देखिए the metals and minerals sector currently, अब करेंटली की बात कर रहा है, करेंटली मतलब कैसी बात कर रहा है, प्रेजेंट की। कैसी बात कर रहा है दोस्तों, प्रेजेंट की। तो यहाँ पर पास्ट की वर्ब ये सिंगुलर तो है लेकिन ये पास्ट की वर्ब है, तो ये पास्ट की वर्ब भी यहाँ पर नहीं आएगी, तो बस प्रेजेंट वाली यहाँ पर वर्ब आ जाएगी। इज ऑप्शन बी हमारे यहाँ पर राइट आंसर होगा। तो बस कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स है दोस्तों, साथ में कुछ रूल है, और ये आप अगर क्लास पूरी देखोगे तो हंड्रेड परसेंट श्योर के साथ कह रहा हूँ कि आपके एक भी क्वेश्चन है वो गलत नहीं होगा। तो बी ऑप्शन हमारे यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है दोस्तों slow and steady dash the race. अब देखोगे दोस्तों सेंटेंस में तो अब वर्ब लगती है ये सब्जेक्ट के अनुसार, ये तो आपको सभी को पता ही होगा। अब यहाँ पर देखोगे तो ये सब्जेक्ट कैसा है दोस्तों, कंपाउंड सब्जेक्ट है। कंपाउंड सब्जेक्ट का अर्थ ये हुआ व्हेन टू सिंगुलर नाउन, जब दो संज्ञाएँ दोस्तों मिलकर एक कंप्लीट चीज बनती है उसे हम क्या कहते हैं, उसे कहते हैं दोस्तों कंपाउंड सब्जेक्ट। अब जैसे स्लो एंड स्टडी, अब स्लो एंड स्टडी हो गया, या फिर दोस्तों कहते हैं जैसे हम bread and butter, bread and butter हो गया, या फिर दोस्तों राइस एंड करी हो गया, राइस एंड करी हो गया। जैसे दोस्तों हम बात करें तो हो गया hammer and sickle, hammer and sickle हो गया। और बात करें तो दोस्तों हमारे यहाँ पर हो गया जैसे क्राउन एंड ग्लोरी हो गया, और दोस्तों बात करें तो यहाँ पर हमारे पेन एंड इंक हो गया, मतलब कि इसका अर्थ ये हुआ कि जब दो चीज़ें मिलकर एक चीज़ बनती है तो उसे हम कंपाउंड सब्जेक्ट कहते हैं। और ऐसे दोस्तों कंपाउंड सब्जेक्ट में, ऐसे कंपाउंड सब्जेक्ट में दोस्तों हमेशा सिंगुलर जो वर्ब होती है वो हम लगाते हैं। तो इस चीज़ का आप ध्यान में रखिएगा। जैसे ब्रेड एंड बटर, ये दोस्तों एक ही चीज़ है ना, क्योंकि ब्रेड पर बटर लगा के खाया जाता है। पेन एंड इंक, ये दोनों भी एक चीज़ है, यानी कि पेन के बिना इंक कुछ नहीं है, इंक के बिना पेन कुछ नहीं है। राइस एंड करी, ये भी दोस्तों मिलकर दो एक ही चीज़ बनाती है, राइस के साथ करी खाई जाती है। जैसे हैमर एंड सिकल या फिर दोस्तों क्राउन एंड ग्लोरी, तो ये ऐसी वर्ड है दोस्तों जो मिलकर, भले ही यहाँ पर एंड कंजंक्शन जुड़ा है, एंड से यहाँ पर मत समझिए क्या कि ये प्लूरल है, ध्यान रखिएगा जब दो चीज़ें मिलकर एक चीज़ बनाती है तो हमेशा सिंगुलर वर्ब लगती है वहाँ पर। अब यहाँ पर देखिए सिंगुलर वर्ब कैसे लगेगी। अब जैसे मैंने शुरुआत में आपको बताया कि जब भी नाउन के पीछे अगर एस या ई एस लगती है तो वो प्लूरल होती है। अगर दोस्तों वर्ब के पीछे अगर कोई क्रिया है उसके पीछे दोस्तों अगर एस या ई एस हम लगाते हैं तो वो हमेशा कैसी बनेगी, सिंगुलर बनेगी। अब अगर आप देखोगे इज़ विनिंग यहाँ पर नहीं आएगा क्योंकि प्रेजेंट की बात नहीं हो रही। यहाँ पर देखिए स्लो एंड स्टडी कंटिन्यूस की नहीं हो रही बात, तो इज़ विनिंग यहाँ पर नहीं आने वाला ना दोस्तों फ्यूचर के विल विन आएगा और ना दोस्तों यहाँ पर विन। अब ये विन तो कैसी है दोस्तों, प्लूरल है। कैसी है, प्लूरल, क्योंकि इसके पीछे एस या ई एस नहीं लगा हुआ है। मैंने आपको बताया कि जब भी वर्ब के पीछे एस या ई एस लगेगी तो वो सिंगुलर बनेगी, नाउन के पीछे लगेगी तो प्लूरल बनेगी। इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा, आपको पता भी होगा। अब देखोगे यहाँ पर क्या आ जाएगा दोस्तों, विंस आ जाएगा। प्रेजेंट सिंपल की बात हो रही है तो विंस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ जाएगी दोस्तों यहाँ पर, फर्स्ट फॉर्म क्या, सिंगुलर वर्ब आ जाएगी विंस। तो ऑप्शन बी हमारे यहाँ पर राइट आंसर होगा, विंस आ जाएगा यहाँ पर। चलिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है एट्थ नंबर दोस्तों, ten miles dash a long way to walk. अब जब भी दोस्तों आपको सेंटेंस में, जब भी आपको सेंटेंस में क्या दे रखा हो, डिस्टेंस दे रखी हो, डिस्टेंस दे रखी हो, टाइम दे रखा हो, टाइम दे रखा हो, तो दोस्तों हमेशा हमें किस वर्ब का उपयोग करना है, सिंगुलर वर्ब। अब यहाँ पर देखिए टेन माइल्स दे रखा है, इससे अगर आप सोचते हो कि प्लूरल वर्ब आएगी तो नहीं आएगी। ध्यान रखिएगा जब भी आपको सेंटेंस में क्या दिखे, डिस्टेंस दिखे, टाइम दिखे तो हमें कैसी सिंगुलर वर्ब लगानी है। पहली देखिए प्लूरल है, काट दो, नहीं होगी। दूसरे में भी आर के साथ बीइंग नहीं लगता है, ये भी कट जाएगी। आर है यहाँ पर और नॉट है, लेकिन प्लूरल है, नहीं लगेगी। तो बस सिंगुलर वर्ब है यहाँ पर is, B option right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए नाइन नंबर है दोस्तों, the chief minister minister as well as his adviser dash address the rally. अब दोस्तों सेंटेंस में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्या आया है दोस्तों, एज वेल एज। क्या आया है यहाँ पर, एज वेल एज। अगर सेंटेंस में as well as, along with, together with, in addition to, including, excluding आदि हो तो क्या लगाना है हमें, कैसी वर्ब लगानी है, तो हमें दोस्तों लगानी है कैसी, सिंगुलर वर्ब, सिंगुलर वर्ब लगानी है। तो देखिए हैव आया यहाँ पर, ये प्लूरल है, काट दो। यहाँ पर भी have been है, प्लूरल है, काट दो। ये भी प्लूरल है, काट दो। तो बस सिंगुलर वर्ब वाला एक ही आंसर है, वो है हमारे ऑप्शन बी में has agreed to, B option right हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए टेंथ नंबर है दोस्तों, my brother as well as my sister dash with me. अब यहाँ पर भी एज वेल एज आ गया, मतलब ये कैसी वर्ब आएगी, सिंगुलर। तो देखिए पहले में प्लूरल वर्ब है, काट दो। पहले में प्लूरल वर्ब है दोस्तों, काट दो। तो दूसरे में भी प्लूरल है, काट दो। तीसरे में भी प्लूरल है, काट दो। बस चौथे में यहाँ पर सिंगुलर है, ऑप्शन डी हमारे यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, is staying. अगला देखिए, अगला है दोस्तों रमेश एलोंग विथ। अब ये एलोंग विथ और देखिए आ गया यहाँ पर, शुरू में ही आपको मैंने बताया था as well as, together with, along with, excluding, including, in addition to आदि दिखे तो सिंगुलर वर्ब आती है। पहले में सिंगुलर है, ठीक है, दूसरे में प्लूरल है, काटो। तीसरे में दोस्तों प्लूरल है, काटो। यहाँ पर तो केवल कुछ वर्ब ही नहीं दे रही तो ये भी कट जाएगा। तो ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा, सिंगुलर वर्ब है वास, तो बस ए ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट देखिए ट्वेल्व नंबर है दोस्तों, the chairman as well as, अब यहाँ पर भी देखिए एज वेल एज आ गया, the members to blame for this misfortune. अब आपको लग रहा है कि दोस्तों यहाँ पर मेंबर्स है, क्या मेंबर्स है, पीछे एस लगा हुआ है तो प्लूरल वर्ब आएगी, तो ऐसा नहीं होगा, क्योंकि सेंटेंस में क्या दिख रहा है दोस्तों, एज वेल एज। तो ये कीवर्ड है, शुरू में मैंने आपको बताए थे। और अगर आपको लग रहा है कि यहाँ पर देखिए द है, यहाँ पर भी द है, तो एक और नियम मैंने बताया था कि जब आपको दो आर्टिकल दिखे लेकिन उसमें शर्त क्या थी, एंड कंजक्शन जुड़ा हुआ होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर एंड कंजक्शन भी नहीं है, इसीलिए भी यहाँ पर कुछ नहीं होगा। तो एज वेल एज है, ये कीवर्ड है, तो बस सिंगुलर वर्ब आनी चाहिए, तो ये प्लूरल है कटेगा, ये भी प्लूरल है कटेगी। अब इनमें से और इसमें से इज़ में से और हैज़ में से एक वर्ब आएगी, तो कौन सी आ जाएगी दोस्तों यहाँ पर, ये आ जाएगी दोस्तों यहाँ पर इज़. ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला है thirteen number, neither any of the members of the society nor the chairman the annual meeting. अब ये एक और रूल है, ध्यान रखिएगा, जब भी आपको सेंटेंस में दिखे नाइदर नॉर, एक और है दोस्तों आइदर और, एक है दोस्तों not only, not only but also, but also, और एक तो ये है ही नाइदर नॉर, नाइदर और नॉर। जब भी दिखे तो हमें दोस्तों किसके अनुसार, ये जो और है इसके बाद जो भी दोस्तों यहाँ पर है उसके अनुसार हमें वर्ब लगानी है। अब यहाँ पर देखोगे जैसे नॉर है तो नॉर के बाद देखिए क्या है दोस्तों, पास में चेयरमैन, क्या है दोस्तों द चेयरमैन, तो द चेयरमैन के अनुसार पास वाले के अनुसार दोस्तों वर्ब लगानी है, तो द चेयरमैन के अनुसार यहाँ पर वर्ब आएगी। द चेयरमैन कैसे है दोस्तों, सिंगुलर है, तो यहाँ पर सिंगुलर वर्ब आने वाली। वर्ब प्लूरल वर्ब है कटेगा, यहाँ पर भी प्लूरल है ये भी कटेगी, ये भी प्लूरल है ये भी कटेगी, तो बस ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। जैसे अगर यहाँ पर नॉट ओनली बट ऑल्सो होता तो बट ऑल्सो के पास जो भी वर्ब होती उसके अनुसार दोस्तों यहाँ पर वर्ब लगाते, और नाइदर और जैसे इसमें है तो नॉर के पास में जो है द चेयरमैन है इसके अनुसार वर्ब लगी, और अगर आइदर और होता और और के पास में जो भी है उसके अनुसार दोस्तों यहाँ पर वर्ब लगी। अगर पास में प्लूरल है तो प्लूरल वर्ब लगानी है, सिंगुलर है तो सिंगुलर वर्ब लगानी है, जस्ट बाद वाली ना कि पहले वाली, ध्यान रखिएगा। आगे देखिए, आगे है दोस्तों फोर्टीन्थ नंबर। अब यहाँ पर देखिए आ गया आइदर विजय और विमल। अब देखिए आइदर विजय और विमल आ गया ना, तो और के पास में क्या है दोस्तों विमल। विमल कैसे हैं दोस्तों, सिंगुलर, तो यहाँ पर सिंगुलर वर्ब आएगी। तो सिंगुलर वर्ब देखिए क्या आर सिंगुलर वर्ब है, नहीं है, कटेगा। हैव बीन सिंगुलर वर्ब है, ये भी एक कटेगा, इज आ जाएगा यहाँ पर, ऑप्शन सी यहाँ पर दोस्तों हमारी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नाइदर the जज nor I who the winner is. Neither आ गया नॉर आ गया, पास वाले के अनुसार वर्ब लगेगी, तो पास वाले के अनुसार आई है, आई के अनुसार दोस्तों यहाँ पर वर्ब लगेगी, तो आई के अनुसार क्या आ जाएगा दोस्तों, एम रेडी टू अनाउंस, तो ऑप्शन ए हमारे यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला सोलह नंबर है दोस्तों, not only the master but also the servants dash said.
अब देखोगे दोस्तों सोलह नंबर में अगर क्या दिख रहा है दोस्तों, नॉट ओनली, आगे देखोगे बट ऑल्सो, तो बट ऑल्सो के पास वाले के अनुसार दोस्तों यहाँ पर वर्ब आएगी। सर्वेंट्स दे रखा है मतलब कि प्लूरल वर्ब आएगी। ये पहला दे रखा है सिंगुलर कट जाएगा, दूसरा वाज दे रखा है सिंगुलर ये भी कट जाएगी, वेयर तो कहाँ से आ गया, ये तो आएगा ही नहीं, तो बस वर आ जाएगा यहाँ पर प्लूरल वर्ब, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों सेवनटीन नंबर है, a pair of shoes purchased by me. अब देखोगे दोस्तों इस सेंटेंस में अ पेयर ऑफ शूज आया है। क्या आया है दोस्तों, अ पेयर ऑफ शूज, मतलब कि ये बात कर रहा है दोस्तों एक जोड़ी की, एक जोड़ी की बात कर रहा है, लेकिन वो जोड़ी मिलकर एक ही बनती है, मतलब कि वो कैसी बनती है दोस्तों, सिंगुलर बनती है। कैसी बनती है, सिंगुलर, इसीलिए यहाँ पर सिंगुलर वर्ब आ जाएगी। तो पहले में देखिए दोस्तों यहाँ पर have been they रखा है तो ये प्लूरल वर्ब है, काट देंगे। ये वुड they रखा है, ये भी यहाँ पर दोस्तों कट जाएगा। आगे देखोगे दोस्तों हैज़ बीन और हैज़ बीइंग में से, तो इन दोनों में से दोस्तों हमारे राइट हो जाएगी हैज़ बीन, हैज़ के साथ बीन लगता है यहाँ पर, तो ऑप्शन ए दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। बीइंग जब आता जब आईएनजी फॉर्म होती कंटिन्यूअस में होता, तो ए ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट देखिए एटीन नंबर है, each of our tuition, each of our blank tuition fee at the beginning of the month. अब देखिए इस सेंटेंस में क्या है दोस्तों, ईच ऑफ आया है। क्या आया है दोस्तों, ईच ऑफ। तो जब भी आपको सेंटेंस में क्या दिखे, ईच ऑफ, एवरी आदि दिखे, तो हमें वर्ब लगानी है कैसी दोस्तों, सिंगुलर वर्ब लगानी है। कैसी वर्ब लगानी है, सिंगुलर वर्ब। अब इसमें देखोगे दोस्तों तो सिंगुलर वर्ब आ जाएगी पेज और स्टूडेंट्स हिज, तो बस ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। जब भी आपको सेंटेंस में ईच दिखे, एवरी दिखे, केवल नाइदर दिखे, केवल आइदर दिखे, तो सिंगुलर वर्ब आती है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है दोस्तों nineteen number, the number of credit card holders dash by leaps and bounds. तो शुरू में मैंने आपको एक क्वेश्चन पढ़ा था, हमने बताया था कि जब भी आपको सेंटेंस में क्या दिखे, अ नंबर ऑफ, क्या दिखे दोस्तों, अ नंबर ऑफ, और दिखे द नंबर ऑफ, क्या दिखे, द नंबर ऑफ दिखे, तो अ नंबर ऑफ है तो, तो आएगी कैसी दोस्तों, प्लूरल वर्ब, प्लूरल वर्ब आएगी। द नंबर ऑफ दिखे तो आती है दोस्तों सिंगुलर वर्ब। तो अ नंबर ऑफ का क्वेश्चन हम पढ़ चुके हैं पहले, अब ये आया द नंबर ऑफ का, तो अ नंबर ऑफ होता तो प्लूरल वर्ब आती, द नंबर ऑफ है तो कैसी आएगी, सिंगुलर वर्ब। तो सिंगुलर देखिए पहला सिंगुलर है नहीं है, प्लूरल है, काट दो। यहाँ पर भी आर प्लूरल है, यहाँ पर भी आर प्लूरल है, तो सिंगुलर वर्ब है दोस्तों, हैज बीन इंक्रीजिंग, तो ऑप्शन बी हमारे यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों ट्वेंटी नंबर है आपके सामने, अ नंबर ऑफ रेफ्यूजीज। देखिए अब यहाँ पर अ नंबर ऑफ आ गया, मतलब कि कैसी वर्ब आनी चाहिए, प्लूरल वर्ब। पहले में देखिए सिंगुलर है, काट दो। दूसरे में देखिए सिंगुलर है, ये भी कट जाएगी। और यहाँ पर देखिए ये प्लूरल वर्ब है, ये प्लूरल वर्ब है। अब ट्वेंटी नंबर में देखोगे तो यहाँ पर देखिए a number of refugee been, देखिए आर के साथ बीन लगता ही नहीं है तो आर भी यहाँ पर कट जाएगा। तो बस ऑप्शन सी हमारे यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा हैव. अगला देखिए, अगला है दोस्तों twenty one number, twenty kilometres dash in this days of fast moving. अब देखोगे दोस्तों अगर आप सेंटेंस में तो क्या दे रखी है दोस्तों आपको डिस्टेंस, क्या दे रखी है डिस्टेंस। तो शुरू में मैंने आपको बताया था कि जब भी आपको दोस्तों डिस्टेंस दे रखी हो, टाइम दे रखी हो, तो उस समय हमें सिंगुलर वर्ब लगानी है। तो सिंगुलर वर्ब लगानी है तो अगर आप देखोगे तो सिंगुलर वर्ब सी में है नहीं है, तो आरंट दोस्तों यहाँ पर कट जाएगा। डी में देखिए सिंगुलर है नहीं है, तो ये भी दोस्तों आर नॉट है, ये भी कट जाएगा। अब बची दोस्तों इज़ नो डिस्टेंस और is not great distance, is not great distance, तो नो डिस्टेंस वाला भी यहाँ पर कट जाएगा, is not a great distance, option B हमारे यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए ट्वेंटी टू नंबर है, one of the politicians dash that he had resorted to corrupt practices. अब अगर देखोगे दोस्तों ट्वेंटी टू नंबर में अगर आप, तो क्या दिख रहा है दोस्तों वन ऑफ। अब मैंने आपको शुरू में बताया था वन ऑफ हो, एवरी वन हो, एनी वन हो, समथिंग हो, एनीथिंग हो, एवरीथिंग हो, समबडी हो, एनीबडी हो, आदि हो, तो कैसी वर्ब आनी है सिंगुलर वर्ब। पहले में देखिए हैव सिंगुलर नहीं है कटेगा, दूसरे में हैव दोस्तों सिंगुलर नहीं प्लूरल है तो ये भी कटेगी। अब देखिए यहाँ पर हैज़ ओपन एडमिटेंस और हैज़ ओपनली एडमिटेड, तो इनमें से दोस्तों हमारे ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, वर्ब की थर्ड फॉर्म इसलिए ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा, has on openly admitted. Next देखिए ट्वेंटी थ्री नंबर है, none of the guests dash to the bride. अब ट्वेंटी थ्री नंबर में देखोगे दोस्तों तो क्या है दोस्तों यहाँ पर नन ऑफ, क्या है नन ऑफ। तो जब भी सेंटेंस में एक तो दिखे सम, एक तो क्या दिखे सम, एक दिखे दोस्तों यहाँ पर एनी, एक दिखे नन, एक दिखे दोस्तों ऑल मोस्ट, तो हमेशा पास वाले के अनुसार हमें वर्ब लगानी है। पास वाले में देखिए यहाँ पर गेस्ट है, और तो गेस्ट के अनुसार यहाँ पर दोस्तों कैसी वर्ब आनी चाहिए थी प्लूरल, तो बस इसमें सिंगुलर ये भी कट गया, इसमें वर्ब है नहीं, तो बस ऑप्शन ए हमारे यहाँ पर राइट हो जाएगा, were introduced, A option. Next देखिए ट्वेंटी फोर नंबर है, the rebel leader with all his man blank executed last year. अब देखिए the rebel leader with all his man. अब ये देखिए यहाँ पर विथ जुड़ा है, तो शुरू में आपने मैंने आपको बताया था कि एक तो अलोंग विथ, एक्सक्लूडिंग, इंक्लूडिंग आदि हो, या फिर एज वेल एज या टुगेदर विथ आदि हो, तो क्या करना है हमें वहाँ पर सिंगुलर वर्ब लगानी है। तो देखोगे पहले में सिंगुलर है, ठीक है, हो सकता है, दूसरे में प्लूरल है, कट जाएगा, तीसरे में प्लूरल है, कट जाएगा। अब इज में से और वाज में से क्या आएगा? अब देखोगे अगर आप सेंटेंस में नज़र मारे हो तो लास्ट ईयर, तो लास्ट ईयर हमें क्या बता रहा है दोस्तों, पास्ट का बता रहा है, तो प्रेजेंट की वर्ब है इज, तो ये भी नहीं आएगा, तो बस वाज आ जाएगा। ऑप्शन ए हमारे राइट होगा यहाँ पर। अगला देखिए, अगला है दोस्तों twenty five number, he was informed that every one of them dash the fact. अब देखोगे दोस्तों सेंटेंस में तो क्या आया, एवरी वन, क्या आया दोस्तों, एवरी वन। तो ये भी मैं शुरू में आपको बता चुका हूँ कि जब भी आपको सेंटेंस में क्या दिखे, एवरी वन, एनी वन, या फिर देखिए कोई थिंग वाली बात जैसे समथिंग, एनीथिंग, एवरीथिंग, या फिर देखिए कोई बड़ी वाली जैसे समबडी, एनीबडी, एवरीबडी आदि दिखे, तो हमेशा सिंगुलर वर्ब आती है। तो यहाँ पर देखिए पहले में प्लूरल वर्ब है, कट जाएगा, दूसरे में भी प्लूरल वर्ब है, कट जाएगा। अब देखोगे अगर आप सेंटेंस में तो यहाँ पर देखिए वॉज अवेयर ऑफ दे रखा है और इज़ अवेयर ऑफ, तो शुरू में देखोगे दोस्तों तो वॉज आ रहा है, इसलिए मतलब पास्ट का बता रहे तो पास्ट वाली ही यहाँ पर आ जाएगी, इज़ वाली कट जाएगी, तो ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए ट्वेंटी सिक्स नंबर है दोस्तों, pen and ink blank my first requirement. अब देखोगे दोस्तों अगर आप सेंटेंस में तो क्या आ रहा है, पेन एंड इंक, तो इसके बारे में भी मैं आपको बता चुका हूँ कि जैसे कोई कंपाउंड सब्जेक्ट होता है, शुरू में बताया था जैसे पेन एंड इंक आया, ब्रेड एंड बटर आया, स्लो एंड स्टडी आया, क्राउन एंड ग्लोरी आया, हैमर एंड सिकल आया, राइस एंड करी आया, तो हमेशा सिंगुलर वर्ब आती है ऐसे में। तो यहाँ पर देखिए सिंगुलर वर्ब वाला कौन सा है, ये प्लूरल है कट जाएगा, ये भी प्लूरल है कट जाएगा, ये भी प्लूरल है कट जाएगा, ऑप्शन डी सिंगुलर है तो ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट देखिए ट्वेंटी सेवन नंबर है, each boy and girl blank ready to go. अब सेंटेंस में देखोगे क्या आया दोस्तों, ईच, क्या आया, each, each boy and girl. अब देखिए ईच है, एंड कंजंक्शन भी है। देखोगे अगर सेंटेंस में तो जब भी आपको सेंटेंस में क्या दिखे, ईच दिखे या फिर दिखे एवरी, या तो ईच दिखे या फिर दिखे एवरी, या फिर दिखे दोस्तों नाइदर, या फिर दिखे दोस्तों आइदर, तो हमें कैसी वर्ब लगानी है, तो हमें लगानी है दोस्तों यहाँ पर कैसी वर्ब, सिंगुलर वर्ब। तो देखोगे तो यहाँ पर हैव कैसी है, प्लूरल, वर्ब भी प्लूरल, हैव भी प्लूरल, सिंगुलर है ऑप्शन डी में, इज राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए twenty eight number, either Rajat और मोहन चिल्ड्रन फुलिश। तो ट्वेंटी एट नंबर में दोस्तों अगर देखोगे तो आइदर और आया, और किसके अनुसार वर्ब लगेगी दोस्तों यहाँ पर? चिल्ड्रन के अनुसार। तो चिल्ड्रन दोस्तों प्लूरल है, सब्जेक्ट प्लूरल है यहाँ पर, इसीलिए यहाँ पर दोस्तों प्लूरल वर्ब आएगी। तो शुरू में मैंने आपको बताया था, तो शुरुआत में दोस्तों आपको बताया था कि आइदर और हो और नाइदर नॉर हो, नॉट ओनली बट ऑल्सो हो, तो जो आगे वाला होता है उसके पास वाले के अनुसार दोस्तों वर्ब आती है। तो चिल्ड्रन यहाँ पर दोस्तों सब्जेक्ट है तो इसके अनुसार वर्ब आएगी। तो ये दोस्तों प्लूरल है, कैसा है? प्लूरल चिल्ड्रन आपको पता होगा। तो बस प्लूरल वर्ब एक में ही है, ऑप्शन डी में। ऑप्शन डी हमारे यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है दोस्तों twenty nine number, each man and each women. अब देखिए each man and each women dash vote. अब देखोगे दोस्तों इस सेंटेंस में तो पीछे यहाँ पर आगे तो ईच जरूर है, लेकिन पीछे देखोगे तो दोस्तों वोट, यहाँ पर बात कर रहा है दोस्तों बाध्यता की। कैसी बात कर रहा है? बाध्यता की। और अगर यहाँ पर बाध्यता नहीं होती और ईच ईच दो बार होता, ईच ईच दो बार होता और एंड कंजंक्शन जोड़ा होता तो प्लूरल वर्ब आती, लेकिन यहाँ पर बाध्यता की बात कर रहा है इसीलिए यहाँ पर इनमें से कुछ नहीं, मस्ट आएगा। बाध्यता है मस्ट, मस्ट वोट, तो ऑप्शन डी हमारे यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट थर्टी नंबर देखोगे तो the commission dash divided in their opinion on this issue. अब देखिए दोस्तों द कमीशन दे रखा है, क्या दे रखा है? The commission. अब जब भी दोस्तों आपको दे रखा हो द कमीशन या फिर दे रखा हो जूरी या फिर दे रखा हो ऑडियंस, अब इन सभी का काम क्या होगा? इन सभी का काम क्या होगा दोस्तों? अलग अलग होगा। तो जब भी कोई ग्रुप, टीम आदि का काम अगर अलग अलग हो तो उसके लिए दोस्तों हम प्लूरल वर्ब लगाते हैं। और अगर इसी के स्थान पर क्या आता? टीम आता। क्या आता दोस्तों? टीम। तो टीम का काम क्या होता है? टीम का काम एक ही होता है कि ऑपोजिट टीम को हराना। उन सभी, वे सभी मिलकर एक ही काम करते हैं, भले ही वह ज़्यादा है संख्या में, लेकिन वे सभी मिलकर काम क्या करते हैं दोस्तों? एक ही। अगर यहाँ पर टीम होती तो सिंगुलर वर्ब का हम प्रयोग करते, सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करते। जैसे द कमीशन है, जैसे कमेटी भी आ जाता, अगर जूरी भी आ जाता, अगर ऑडियंस भी आ जाता, तो इनके मत क्या होते दोस्तों? अलग अलग। तो मत अलग अलग है, काम अलग अलग है, तो दोस्तों अगर मिलकर काम नहीं कर रहे हैं तो हमेशा कैसी वर्ब आती है? प्लूरल वर्ब आती है, इसको ध्यान रखिएगा। तो द कमीशन है, डिवाइडेड भी आगे दे रखा है, इसलिए दोस्तों यहाँ पर प्लूरल वर्ब आएगी। अब दे रखा है क्या दोस्तों? दिस, दिस दे रखा है, दिस इश्यू मतलब प्रेजेंट की बात कर रहा है, इसलिए दोस्तों यहाँ पर प्लूरल वर्ब आएगी और प्रेजेंट की। तो ये सिंगुलर वर्ब है, ये तो कट गया, ये सिंगुलर वर्ब है, ये भी कट गया, ये प्लूरल वर्ब है लेकिन वर है यहाँ पर।
मतलब कि यहाँ पर पास्ट की देर की है तो प्रेजेंट की आएगी, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है thirty one number, a number of. अब देखिए शुरू में आपको मैंने बताया था अ नंबर ऑफ दिखे तो plural verb, the number of दिखे तो सिंगुलर वर्ब। अब बताइए दोस्तों आप ही कैसी वर्ब आएगी इसमें, कैसी आएगी दोस्तों? प्लूरल वर्ब। तो प्लूरल वर्ब कौन सी इसमें? पहली सिंगुलर है कट जाएगा, दूसरी प्लूरल है, तीसरी प्लूरल है, चौथी भी यहाँ पर दोस्तों प्लूरल है। अब देखिए सेंटेंस में क्या दे रखा है दोस्तों, बीन आ रहा है, तो आर तो आएगा ही नहीं क्योंकि आर के साथ बीन नहीं आता। अब देखोगे यहाँ पर क्या दे रखा है दोस्तों, अरेस्टेड, तो वर्ब के साथ भी दोस्तों आर जो बीन है वो नहीं आता, वर्ब भी कट जाएगा, तो बस have been ही हो जाएगा केवल answer option C. Next thirty two number देखिए, सम ऑफ द बुक्स, तो सम ऑफ आ गया। तो शुरू में आपको मैंने बताया था अगर आपको दिखे दोस्तों सम, एनी, नन आदि दिखे तो हमेशा जो वर्ब होती है वो कैसी आती है दोस्तों, वो आती है प्लूरल। कैसी वर्ब आती है दोस्तों, प्लूरल वर्ब। तो इसमें देखोगे तो प्लूरल वर्ब है केवल ऑप्शन सी में, तो ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट देखिए थर्टी थ्री नंबर है, many a chance dash given to him last month. Many a chance, देखिए अब आया क्या दोस्तों, मैनी, क्या आया मैनी। तो जब भी आपको सेंटेंस में क्या दिखे, मैनी दिखे, मैनी दिखे तो आपको कैसी वर्ब लगानी है दोस्तों, सिंगुलर वर्ब। और तो सिंगुलर वर्ब इसमें से देखिए प्लूरल वर्ब है नहीं आएगी, वर्ब भी प्लूरल है तो ये भी नहीं आएगी, इस सिंगुलर है वाह सिंगुलर है, इस सिंगुलर है वाह सिंगुलर, तो इनमें से एक आएगा। अब एक कौन सी आएगी, देर का लास्ट मंथ, लास्ट मंथ बता रहा है पास्ट को, तो इस भी नहीं आएगी, पास्ट वाली वर्ब आएगी, ऑप्शन डी ये राइट होगा यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए थर्टी फोर नंबर है, every man women and child working in the field then. अब देखोगे इस थर्टी फोर नंबर में तो क्या दे रखा है दोस्तों, एवरी आ रहा है। तो मैंने शुरू में ही आपको बताया था, वापस बता रहा हूँ, ईच एवरी आदि दिखे तो सिंगुलर वर्ब आती है। तो सिंगुलर वर्ब देखिए पहली सिंगुलर है दोस्तों, दूसरी यहाँ पर प्लूरल है तो दूसरी कट गई, तीसरी देखिए क्या दे रखा है दोस्तों यहाँ पर, वाह सिंगुलर है, आगे भी सिंगुलर है। तो देखिए बात किसकी कर रहा है, बात कर रहा है दोस्तों then मतलब पास्ट की, तो पास्ट वाले आ जाएगी, इज एज कट जाएगी, तो बस ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा, पास्ट आ जाएगी, then दे रखा है ना इसलिए पास्ट की का सेंटेंस है, पास्ट की बात कर रहा है, ऑप्शन सी राइट होगा। अगला देखिए thirty five number, not only she but also you dash my neighbour. अब देखोगे सेंटेंस में तो नॉट ओनली आया और बट ऑल्सो आया, मतलब इसके पास वाले के अनुसार दोस्तों वर्ब आएगी, पास वाली यू है इसके अनुसार दोस्तों वर्ब प्लूरल आ जाएगी, तो बस ऑप्शन डी यहाँ पर राइट हो जाएगा, you are अगला देखिए थर्टी सिक्स नंबर है सीजर्स डैश टू ब्लेड। अब सीजर्स आया दोस्तों, मतलब ये तो प्लूरल ही है, तो आसान ही है, तो प्लूरल वर्ब आ जाएगी दोस्तों, scissors have two blades, option C होगा यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए थर्टी सेवन नंबर है the audience dash there but they had no interest in the topic. The audience, अब क्या आया दोस्तों द ऑडियंस, द ऑडियंस, अब इस ऑडियंस का दोस्तों क्या काम है, जैसे मैंने शुरू में आपको बताया, जैसे कोई कमीशन आ जाए, कोई कमेटी आ जाए, ऑडियंस आ जाए, ज्यूरी आ जाए, इन सभी का मत दोस्तों अलग-अलग होगा। वह ये ग्रुप मिलकर दोस्तों एक ही काम नहीं करता है, तो एक ही काम नहीं करता है इसलिए प्लूरल वर्ब आएगी। अगर एक ही काम करता तो सिंगुलर वर्ब आती, तो प्लूरल वर्ब आएगी इसमें, तो वाज ना आएगा ना इज आएगा, तो वर और हैव में से एक आएगा, तो वर आ जाएगा दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन बी यहाँ पर दोस्तों राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है thirty eight number, the news dash published in a local daily newspaper. अब थर्टी एट नंबर में देखोगे दोस्तों द क्या आया, द न्यूज़, क्या आया दोस्तों द न्यूज़, तो बस सिंगुलर वर्ब आ जाएगी यहाँ पर वाज, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर होगा, एक ही आर्टिकल है बस। अगला देखिए थर्टी नाइन नंबर है doctor Rajendra Prasad dash the first president of India. अब डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद तो बस ये भी सिंगुलर ही है, आसान है ये तो दोस्तों, द सिंगुलर, यहाँ पर कुछ दिख ही नहीं रहा है, कीवर्ड तो कुछ है ही नहीं, तो सिंगुलर वर्ब भी आ जाएगी यहाँ पर वॉज, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों फोर्टीन नंबर, चालीस नंबर है, द नंबर ऑफ आ गया, देखिए शुरू में दिख रहा है ना द नंबर ऑफ, तो द नंबर ऑफ आया मतलब कि सिंगुलर वर्ब आएगी, अ नंबर ऑफ होता तो प्लूरल वर्ब आती, तो ये सिंगुलर नहीं है, ना ये सिंगुलर है ना ये सिंगुलर है, तो ऑप्शन सी होगा is right answer. Next forty one number, the principal and secretary, तो देखिए यहाँ पर एंड कंजंक्शन है और एक आर्टिकल है, तो मैंने शुरू में आपको बताया था जब एंड कंजंक्शन जुड़ा हो एक आर्टिकल जुड़ा हो, एक मतलब सिंगुलर वर्ब आएगी, कैसी वर्ब आएगी सिंगुलर, और दो आर्टिकल होते हैं एंड कंजंक्शन होता तो प्लूरल वर्ब आती, तो बस सिंगुलर वर्ब देखिए इनमें से कौन सी है, हैज़ दोस्तों सिंगुलर है, ठीक है, इज भी सिंगुलर है, वर यहाँ पर प्लूरल है तो वर कट गई। अब यहाँ पर देखिए इनवाइटेड आ रहा है, मतलब पास्ट की बात करें तो बस ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, वाज आ जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए फोर्टी टू नंबर है, one of third land has been cultivated. अब देखिए दोस्तों, अगर आपको सेंटेंस में क्या दे रखा हो, वन थर्ड, वन थर्ड कोई हिस्से की बात हो दोस्तों, वन थर्ड हो, क्या हो दोस्तों, हाफ हो, थर्ड फोर्थ हो, तो पास वाले के अनुसार दोस्तों वर्ब लगानी है। पास वाले के अनुसार देखिए one third of the land. अब देखोगे दोस्तों द लैंड में तो ये कैसा है दोस्तों, अनकाउंटेबल नाउन है। कैसा है दोस्तों, अनकाउंटेबल नाउन। तो अनकाउंटेबल नाउन के लिए हम सिंगुलर वर्ब लगाते हैं। तो सिंगुलर वर्ब देखिए हैव प्लूरल है, तो हैव दोस्तों हम यहाँ पर काट देंगे और वन थर्ड of the land. अब यहाँ पर देखिए वर्ब दे दी, हैज़ पहले ही दे दी दोस्तों, हैज़ यहाँ पर खाली जगह होनी चाहिए थी, तो ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर खाली जगह होनी चाहिए लेकिन हैज़ हमें पहले ही दे दी, तो ध्यान रखिएगा वन थर्ड कोई आदि ऐसा हिस्सा दे रखा हो ना तो पास वाले के अनुसार हमें वर्ब लगानी है। पास वाला दोस्तों द लैंड है, वो कैसा है दोस्तों, अनकाउंटेबल और सिंगुलर, अनकाउंटेबल हमेशा सिंगुलर है ये, तो गिनती भी इसकी नहीं होती ना, एक लैंड दो लैंड, तो बस अनकाउंटेबल है, तो सिंगुलर होगा, तो सिंगुलर के अनुसार यहाँ पर सिंगुलर वर्ब हैज़ आ गई। नेक्स्ट देखिए फोर्टी थ्री नंबर देखिए दोस्तों, five minutes in dentist chair like a long time. अब देखिए दोस्तों सेंटेंस में जब भी आपको दे रखा हो डिस्टेंस, टाइम, एक और वर्ड ध्यान रखिएगा अमाउंट, शुरू में आपको नहीं बताया, एक तो ध्यान रखिएगा अमाउंट, एक ध्यान रखिएगा डिस्टेंस, एक ध्यान रखिएगा टाइम, ये अगर दे रखा हो तो दोस्तों वर्ब कैसी आती है, सिंगुलर। अब देखिए यहाँ पर टाइम दे रखा है, टाइम दे रखा है ना, तो यहाँ पर वर्ब कैसे आएगी, सिंगुलर। तो मैंने आपको शुरू में भी बताया था जब नाउन के पीछे एस ई एस लगाओ तो वो तो प्लूरल, प्लूरल बनती है, वर्ब के पीछे एस ई एस लगाओ तो वो सिंगुलर बनती है। तो यहाँ पर देखिए हैव दे रखा है तो ये प्लूरल है, ये भी कट गया, ये भी कट गया। अब देखिए फील और फील्स में से क्या आएगा, फील्स आएगा, क्योंकि देखिए पीछे एस लगा हुआ है और वर्ब के पीछे जब भी दोस्तों एस लगता है तो वो सिंगुलर बनती है, तो सिंगुलर आ जाएगी वर्ब, यहाँ पर ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट देखिए, इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। अगला देखिए, अगला है forty four number, collecting paintings dash her hobby. अब फोर्टी फोर नंबर में देखोगे दोस्तों तो ये एक जिरंड है, कलेक्टिंग पेंटिंग्स, तो जिरंड एक क्रिया विशेषण है दोस्तों। तो देखिएगा इसमें सिंगुलर वर्ब आती है हमेशा, तो बस इज आ जाएगा यहाँ पर, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। ये तो प्लूरल है, ये भी प्लूरल है, कट गया। अगला देखिए forty five number, none of them, तो नन के साथ सिंगुलर वर्ब आती है, तो देखिए नन ऑफ देम दे रखा है, तो सिंगुलर वर्ब इनमें से कौन सी है, हैज़, तो बस हैज़ आ जाएगा, ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों forty six number, house after house. अब देखिए आफ्टर के बाद दोस्तों हमेशा अगर आफ्टर दे रखा हो तो सिंगुलर वर्ब का उपयोग करना है, तो सिंगुलर वर्ब किस में है दोस्तों, ये प्लूरल, ये प्लूरल, ये प्लूरल, बस ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए फोर्टी सेवन नंबर है, reading books dash a good way to learn new words. ये देखिए इसमें भी जिरंड दे रखा है, तो जिरंड के बाद दोस्तों हमेशा कैसी आती है, सिंगुलर वर्ब आती है, तो सिंगुलर वर्ब है इसमें इज केवल ऑप्शन बी में ही दे रखा है, तो राइट हो जाएगा ऑप्शन बी। फोर्टी एट नंबर है, she is happy with the way the police dash handle the case. अब देखोगे दोस्तों द पुलिस दे रखा है यहाँ पर, इसमें कोई कीवर्ड वगैरह कुछ है ही नहीं, द पुलिस दे रखा है, और पुलिस क्या है दोस्तों, कलेक्टिव नाउन, कलेक्टिव नाउन हमेशा ये तो प्लूरल ही होता है, प्लूरल वर्ब, तो बस प्लूरल वर्ब आ जाएगी इसमें, तो प्लूरल वर्ब इसमें देखिए कौन सी है, she is happy with the way the police handled, police handle the case, तो प्लूरल वर्ब हो जाएगी दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन देखिए ये सिंगुलर वर्ब देखिए, ये कट गई, है सिंगुलर दे रखी है, ये भी कट गई, आर और हैव में से तो हैव आ जाएगी, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला देखिए, क्योंकि हैंडल दे रखा है ना इसलिए। अगला देखिए, अगला है दोस्तों फोर्टी नाइन नंबर थ्री ईयर्स। अब देखिए यहाँ पर टाइम दे रखा है, तो जब भी आपको डिस्टेंस दे रखा हो, टाइम दे रखा हो, और अमाउंट दे रखा हो, वेट दे रखा हो, मेजरमेंट दे रखा हो, तो सिंगुलर वर्ब लगानी है। तो सिंगुलर वर्ब देखोगे तो किसमें, तो ये तो तीनों प्लूरल ही है, तो ये कट गई और ये ऑप्शन ए राइट हो जाएगा इज. नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन आज का, Daya and Harshita dash known each other for the last six year. तो देखिए Daya and Harshita and conjunction जुड़ा है, तो मतलब एंड कंजंक्शन जुड़ा है और कुछ आर्टिकल वगैरह तो आगे कुछ है ही नहीं, तो बस प्लूरल वर्ब आएगी इसमें। कंपाउंड दोनों अलग अलग है दोस्तों, दया एंड हर्षिता। अब दो की बात कर रहे हैं ना, एंड कंजंक्शन जुड़ा है इसलिए तो प्लूरल वर्ब आएगी। ये सिंगुलर है कट गया, ये प्लूरल है, ये सिंगुलर है, ये भी कट गया, तो बस यहाँ पर आ जाएगी हैव, ऑप्शन बी राइट होगा। तो धन्यवाद, ये थे आज के हमारे subject verb agreement के दोस्तों पचास मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, और इसमें सभी रूल्स को हमने कवर किए, और उम्मीद है कि ये क्लास आपको पसंद आई होगी। पसंद आती है तो लाइक कर दे, शेयर कर दे अपने दोस्तों के साथ, और इस चैनल पर नए तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं जल्दी ही नई क्लास में, और एक और जो टॉपिक बचा दोस्तों एडजेक्टिव, उसको भी आज हम कंप्लीट कर लेंगे। तो मिलते हैं जल्दी ही नई क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।